उससे पहले एक हाल ही की listed company Piramal Pharma Demerger के बाद लिस्ट हुई पीरामल एंटरप्राइजेस के। Demerger के बाद फिलहाल ट्रेड टू ट्रेड में है ये स्टॉक। शुरुआती दस दिनों में स्टॉक में एक्शन भरपूर होता हुआ दिख रहा है पिछले दो दिनों से। आइए जानते हैं नूपुर से कि Demerger के बाद Piramal Pharma के वैल्यूएशंस कैसे हैं। नूपुर बताएं।
बिल्कुल सर, Demerger के बाद जो वैल्यूएशन है वहाँ काफ़ी हद तक करेक्शन आते दिखा है, क्योंकि Demerger के पहले जब कार्लाइल ने स्टेक खरीदा था 20%, तब इसकी एंटरप्राइज वैल्यू करीबन सत्ताईस हजार करोड़ की थी, जिसमें चार हजार करोड़ का नेट डेट है।
हम्म
तो उसके हिसाब से जो ईवी टू एबिटा आता है, अगर एफ वाई ट्वेंटी फोर की बात करें तो एक्सपेक्टेड जो कामकाजी मुनाफा इस कंपनी का आता है वो करीबन उन्नीस सौ करोड़ का आता है और उस पर उस टाइम पे इसे चौदह का मल्टीपल दिया गया था। लेकिन जो स्टॉक लिस्ट हुआ और अब की जो मार्केट वैल्यू करीबन उन्नीस हज़ार करोड़ की इसका मार्केट कैप है, उसमें अगर मैं चार हज़ार करोड़ ऐड कर दूं जो डेट है इसका, तो इसकी एंटरप्राइज वैल्यू फिलहाल साढ़े तेईस हज़ार करोड़ की होती है। उस पर अगर हम मल्टीपल निकालें ईवी टू एबिटा तो वो करीबन साढ़े ग्यारह बारह का आता है, तो काफ़ी डिस्काउंट वहां पर है। इनफैक्ट जो इंडस्ट्री एवरेज है पूरी फार्मा इंडस्ट्री का, क्योंकि ये जो कंपनी है वो एपीआई फॉर्मुलेशन में भी है, कंज्यूमर हेल्थ केयर में भी है और इसका एक जॉइंट वेंचर भी है, तो ये अक्रॉस सारे जो सेगमेंट्स है उसमें कैटर करती है। उस इंडस्ट्री एवरेज से भी काफी बिलो है, सत्रह अठारह का इंडस्ट्री एवरेज है और फिलहाल ये स्टॉक ग्यारह बारह पर ट्रेड करा है। इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देखें तो वो काफी बढ़िया है। पिछले दस साल की जो रेवेन्यू कंपाउंडेड ग्रोथ है वो तेरह परसेंट की आती है और आने वाले दो साल की कंपाउंडेड ग्रोथ देखें तो वो करीबन चौबीस परसेंट की आसपास की है। और मार्जिन इनफैक्ट इस कंपनी की एक्सपेक्टेशन है कि अट्ठारह परसेंट से बढ़कर चौबीस हो जाएंगे आने वाले दो साल में। तो वैल्यूएशन करेक्शन है और साथ ही साथ जो फाइनेंशियल्स है वो काफी स्ट्रांग है।
ओके, तो अच्छी कंपनी है, अच्छे फाइनेंशियल्स हैं, वैल्यूएशन करेक्शन हो गया Demerger के बाद। I think थोड़ा बाजार में सेलिंग हुई थी, कुछ फंड्स का एडजस्टमेंट हुआ था, कैसे देखें सर?
एमएससीआई इंडेक्स की एडजस्टमेंट की वजह से भी सेलिंग हुई थी और प्लस जिन लोगों ने Demerger के पहले ले रखा है, लिस्ट हुआ है, जिनको जरूरत है बेचने की तो वो भी बेचने।
हम्म हाँ। हम्म
तो दीप मेरे ख्याल से हाई कितना नूपुर सवा दो सौ रुपए के आसपास के, सवा दो सौ रुपए से मेरे ख्याल से एक सौ पचास रुपए के आसपास नीचे तक आया, एक सौ
सवा दो सौ।
बढ़िया करेक्शन हुआ है।
पचपन एक सौ पचास के आसपास ज्यादा वॉल्यूम नहीं हुआ, लेकिन फिलहाल दस दिनों तक ट्रेड टू ट्रेड में रहता है जो शुरुआती कारोबार।
जी।
मेरे ख्याल से एक आध दो दिन में इसके एक दो दिन में दस दिन इसको कम शुरुआत वाले कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद स्टॉक एक्शन में आएगा।
हम्म जी।
तो दो तीन वजह है जिस वजह से ये अट्रैक्टिव हो सकता है। एक तो ये कि वापस से फार्मा शेयरों में काफी लोगों का इंटरेस्ट बन रहा है।
जी। हम्म
दूसरा ये कि फार्मा में एक्चुअली पीरामल की पुरानी एक्चुअल ओरिजिनल स्ट्रेंथ तो फार्मा ही है, जो उन्होंने कारोबार एबट को बेचा था एक जमाने में, राइट।
जी। एग्जैक्टली। हम्म हम्म
सो I think जो कोर बिजनेस है वहां पर स्ट्रेंथ उनकी जबरदस्त है। तीसरी बात यह कि वैल्यूएशंस कंपेरेटिवली बहुत सस्ते हैं।
हम्म
सो मेरे ख्याल से इवेंचुअली वापस आप फंड्स की खरीदारी जो आते हुए देखेंगे। एमएससीआई के इंडेक्स की रीबैलेंसिंग तो अपनी जगह चूंकि पी, पीएल का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन जो लोकल फंड्स हैं उनकी तरफ से खरीदारी आती दिखे तो दीप मुझे लगता है जिन लोगों के पास है उन्हें होल्ड करना चाहिए। एक सौ साठ के आसपास एक और बढ़िया बाय हो जाता है ये, अगर कोई इन्वेस्ट करना चाहता है तो मुझे लगता है 200 से सवा दो सौ रुपये तक के टारगेट रखने चाहिए इस स्टॉक के लिए।
ओके, इसमें आ सकता है।
हाँ, हाँ, दो तीन महीने के व्यू अगर लेकर आप चलते हैं तो फार्मा शेयर मजबूत भी है और ये स्टॉक भी आपको बढ़िया एक्शन दिखा सकता है।
हम्म, यस,
तो इसको वैल्यूएशन के लिहाज से, पेरेंटेज के लिहाज से, दोनों तरीके से, और जो इनिशियल सप्लाई खत्म होने तीनों के लिहाज से खरीद के रखना चाहिए।
तो अब सारे फैक्टर्स फेवर में आ गए इसके।
हाँ, अब फैक्टर्स फेवर में आ रहे हैं और एक बार मेरे ख्याल से हो सकता है ट्रेड टू ट्रेड से निकलने के बाद वापस से स्टॉक में एक्शन आपका बढ़े, वो संभावना है।
ओके ओके, तो Piramal Pharma अब इसको अपने रेडार पर आना जरूरी हो गया, ये क्लियर व्यू बन रहा है।
बिल्कुल, तो ये है आपके लिए Piramal Pharma पर पूरी रिसर्च वैल्यूएशंस के लिए।
ठीक है सर।